हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागार थे आपका इस वीडियो एक वीडियो क्लास में हम एक न्यू बेटन उपर इस डिसकस करेंगी और एक या os बातिए है जैसे जितने भीिफिलर से कभी भी कभी भी कुस्टे मेंiver को जैसे ही आप पढ़ते हैं बैसे ही साल्व करना शुरू नहीं करना चाहिए पूरा क्लोस्टेस्ट पढ़िए और येदि आपको लगता है के टाइम नहीं है तो कम से कमुसेगभु close test आप जरूर पढ़िए और इसके through आपको close test का idea लगेगा close test की theme क्या है close test का tone क्या है close test का topic क्या है किस बारे में इसमें बात हो रही है ठीक है तो इस तरीके से इनको करना है और कुछ tricks मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर देखे यसे यह filler है ठीक है तो इसका जो बगलबाला word है यह जो word है और यह जो word है इस word को आपको इसके साथ correlate करके जरूर देखना है यहाँ पर जो blank है इसके साथ left hand side में यह word है और right hand side में जो word है तो यहाँ से आपको एक fair idea लगता है कि किस तरीके से close test किया जा सकता है क्योंकि यहाँ पर यदि noun है तो फिर adjective आएगा यह अभी मैं बताऊंगा कि कैसे करना है आपको यहाँ पर proposition है कुछ particular words होते हैं जो particular words के साथ ही match होते है तो proposition के through भी आपको idea लग सकता है कि कौन सा word यहाँ पर appropriate रहेगा तो यहाँ से मैं पढ़ता हूँ इस question में हम क्या बता रहे हैं इस question में हम यह बता रहे हैं कि संडे का जो रजल्ट आया है प्रेसिदेंसिल एलेक्शन का और यह एलेक्शन मौलडीप में हुए है तो इनकी क्या हुई है विक्ट्री हुई है विक्ट्री यहाँ पर क्या है एक नाउन है यह किसी भी चीश का एक नाम है तो विक्ट्री के बगल में क्या word आएगा विक्ट्री के बगल में adjective word आएगा यहाँ पर एक adjective चाहिए है आपको जो इस नाउन को modify कर सके और ऐसा adjective चाहिए जो victory word के साथ naturally जाता है अब देखते हैं इसके option desired, hopefully, soft और stilly देखे, hopefully नहीं होगा, क्योंकि यह adverb है, soft नहीं होगा, stilly नहीं होगा soft भी एक adjective है, लेकिन soft victory नाम की कोई चीज नहीं होती अब दो word आपके सामने बचे, desired और resounding तो desired का मतलब क्या है, कि जिसकी आपने एक्षा की थी, desired victory तो desired victory, देखे, हर victory जो भी contest करता है election के लिए वो desire करेगा कि उसको जीत मिले, desired victory एक common word होगा यहाँ पर, लेकिन हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, कि उसको एक शांदर victory मिली है, उसको, उनको एक शांदर victory मिली है तो यहाँ पर resounding कहना, ज़्यादा appropriate होगा तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा, resounding यहाँ पर, अब देखिए, यहाँ पर भी एक noun है, अब्दुल्ला यमीन ठीक है, तो अब्दुल्ला यमीन को इन्होंने हराया है, इब्राहिम मुहमर सोली ने, और यह हारे हैं, और इब्राहिम जो है, वो जीते हैं, ठीक है, victory in the direct contest, जो इनकी contest था, जो इनका completion था, वो किस से था, अब्दुल्ला यमीन से, तो अब्दुल्ला यमीन proper noun है, यहाँ पर क्या चाहिए, noun से पहले हम क्या लगाते हैं, adjective लगाते हैं, तो अब्दुल्ला यमीन से पहले हम किस adjective को लगाएंगे, क्या हम healthy लगाएंगे, healthy अब्दुल्ला यमीन कोई sense बन रहा है इसका, नहीं बन रहा, letter मतलब बाद वाला कोई sense नहीं बन रहा, incumbent, culprit और obligatory, culprit का मतलब अपरादी होता है, तो अब्दुल्ला यमीन अपरादी हैं, ऐसा हम यहाँ पर नहीं बोल ले हैं, healthy है, एक healthy participant से completion करेंगे, इसका कोई sense नहीं बन रहा है, तो सही answer क्या होगा, देखे, इनका जो election हुआ है, वो किस से हुआ है, जो incumbent अब्दुल्ला यमीन है, जो already charge में हैं, जो already office में हैं, उनके साथ completion हुआ है, उनके साथ contest हुआ है, और इस contest में इब्राहिम मुहंबत को जीत मिली हैं, और अब्दुल्ला यमीन हार गए हैं, तो जो हारा हुआ व्यक्ति है, वो पहले office में था, वो पहले charge में था, ठीक है, अब उसको replace किया जाएगा, जीते हुए व्यक्ति के द्वारा, तो जो व्यक्ति office में होता है, जो व्यक्ति charge में होता है, उसको हम बोलते हैं incumbent, incumbent यहाँ पर आपका एक सही answer होगा, incumbent एक adjective है, incumbent अब्दुल्ला यमीन, जो office में होता है, जो charge में होता है, उसको हम बोलते हैं incumbent ठीक है इस तरीके से इनको logically in questions को करना होता है close test में the final result will be published by the election commission by September 30 and the current government will according to procedure hand over अब देखिए इसमें आगे क्या है कि final result जो है वो election commission को ज़रा publish किये जाएंगे कब तक पर publish किये जाएंगे September 30 तक यहां पर एक word ये proposition लगा है by September 30 by September 30 का मतलब होता है not later than उसके आगे नहीं उससे पहले या उस तक तो by September 30 का मतलब है कि 30 तारीक तक यह 30 तारीक से पहले not later than by का मतलब होता है not later than ठीक है current government will according to procedure hand over अब जो current government है वो किस चीज को hand over करेगी hand over मतलब दूसरे विक्ति को देगी जो जीता हुआ है क्या उसको charge देगी क्या उसको throne देगी क्या उसको key देगी क्या उसको victory देगी क्या उसको obligation देगी देखे थ्रोन क्या होता है थ्रोन होती है राज सिहासन या राजगदी तो राजगदी या थ्रोन का जो word का हम यूज करते हैं वो kingdom के sense में हम यूज करते हैं राजा महराजाओं के sense में यूज करते हैं तो राजा महराजाओं की या रियासतों की बात तो नहीं हो रही है इस passage में तो democracy की बात हो रही है और democracy में जो elections होते हैं उसकी बात हो रही है तो throne कहना गलत होगा ठीक है? keys hand over keys, hand over keys हम तब करते हैं जब अपना मकान हम बेच देते हैं किसी victory को या किराय का मकान से हम दूसरे मकान में जाते हैं तो हम उसकी keys मकान मालिक को दे देते हैं तो keys तो बिल्कुल ही गलत होगा hand over victory कहना senseless होगा hand over obligation कहना senseless होगा तो एक ही word बचा यहां पर charge hand over charge और November 17 ठीक है? 30 तरीक को रजल्ट आएगा और government जो incumbent government है वो November 17 को charge को hand over कर देगी It is immediately clear that Maldivians voters have in change अब यहां पर क्या word आएगा? अब यहां पर देखिए मैंने बताया था आपको कि जो बगल में जो words है adjoining words है जैसे have और in इसके साथ इस word को आपको correlate करना है have का मतलब यह है कि यहां पर third form आएगी in के साथ कौन सा word जोड़ सकता है dealt, signal, indemnify, usher में और usher में ed भी लगा हुआ है तो यहां पर usher word पूरी तरीके से justify हो रहा है कि हैप के साथ यहां पर third form चाहिए आपको और एक ऐसा word चाहिए जिसके साथ in आए तो usher in का मतलब क्या है किसी change की शुरुआत करना जो कि Maldivian voters ने यहां पर की है तो usher in कहना यहां पर एक दम सही होगा अशर in change change के sense में हम इस word को use करते हैं usher in with 58% of the voters choosing Mr. Soli of political affliction अब फिप्ट में देखिए फिप्ट में आपके adjoining words कौन से हैं off तो off के साथ कौन सा word in message जा सकता है off के साथ के बल regardless जा सकता है क्योंकि हम बोलते हैं regardless of regardless of का मतलब है कि इस चीज़ को ignore करते हुए इस चीज़ को यदि हम नहीं भी मानें तो भी यह चीज़ सही होगी जैसे यदि मैं बोलूं कि everybody will be given a chance regardless of their gender इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि हर वेक्ती को chance दिया जाएगा चाहे उनका gender कुछ भी हो चाहे वो male हो या female हो तो regardless का यह मतलब होता है regardless के बाद हम off लगाते हैं तो यहाँ पर सही answer होगा आपका regardless Maldivians have much to celebrate with the successful completion of the election तो Maldivians के पास celebrate करने का एक मौका है एक chance है और इस election के completion के बाद तो यह simple passage है simple close test जदा tough passage यह नहीं है और IVPS clerk में pre में, means में इस तरह के passage आपसे कूछे जा सकते हैं simple logic आपको apply करना होता है close test में और जो filler होते हैं जो blank होते हैं उसके बगल वाला word आपको देखना होता है उस बगल वाले word के साथ blank को आपको correlate करना होता है part of speech की knowledge भी इसमें काम आती है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कौन सा word noun है और यह दिन noun है तो noun के साथ adjective जाएगा यह आपको पता होना चाहिए कहां पर adverb आएगा किस word के साथ कौन सा proposition naturally जाता है यह भी इसमें आपको देखना होता है जिसे आपको मैंने बताया है कि regardless के बाद off आता है अशर के बाद in आता है तो इन सारी tricks को यदि आप apply करते हैं तो किसी भी close test को आप आसानी से कर सकते है ठीक है तो यहाँ पर मैंने इस close test को explain किया है इसका feedback आप जरूर मुझे गूर्प में दीजिएगा और कोई भी comment है कुछ मीची शेयर करना चाहते हैं तो इन numbers के थूरू मुझसे आप contact कर सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगा next video class में thank you